अस्सलाम वालेकुम, वेलकम है आपका मेरे चैनल पे। जो भी चैनल पे न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर करके जाना। और आइए वीडियो आगे शुरू करते हैं।
को क्या हो गया है, बट लेकिन जिस भाभी को मैं जानती थी ना, वो भाभी नहीं हो आप बस। अब बहुत बहुत लोगों में चेंजेस आते हैं, बट इतना जल्दी और इतने सारे चेंजेस आते हैं मैंने नहीं सोचे थे कभी भी कि।
तो Sapna की और अंशु की भी कुछ दिनों से कुछ ना कुछ बातें चल रही है। हालांकि जैसे ही Sapna वीडियो डालेंगी अंशु भी फ़ौरन डाल के जवाब दे, ये नहीं होता, या अंशु वीडियो डालेंगी तो Sapna फ़ौरन जवाब दे दे, ये भी नहीं होता। हालांकि इनके पास भी पर्सनल नंबर ये वो सब कुछ है, इंस्टाग्राम है, सब कुछ है, लेकिन वीडियो टू वीडियो ही बात हो रही है। समझ नहीं आता है कि इन लोगों को जो इनकी व्लॉगिंग है उससे पसंद किया जाता था, उसकी वजह से फॉलो किया जाता था, लेकिन अब अगर आप आईडी पे देखोगे ना तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल ऐसे होते जा रहे हैं जो कंट्रोवर्सी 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 बस यही कर कर के व्यूज़ ले रहे हैं। अच्छा, ये अभी जो चल रहा है आप लोगों को पता ही है, Sapna ने कितनी बार ये बात बोली है कि वो जो उसके हस्बैंड है, दूसरे वाले हस्बैंड का चैनल था, उसने अंशु को दे दी है और अंशु ने आके वीडियो बना के बोली थी कि आप जाके पुलिस कंप्लेंट करो कि वो चैनल किसके पास है, फिर वहाँ पे वीडियो आएंगी ना तो फिर सबको पता चल जाएगा। इस तरह से उसने हिंट ऐसे दी थी कि जैसे कि अंशु को पता हो कि चैनल किसके पास है। Sapna ने हालांकि ये बात को बहुत बार बोली थी, लाइवों में बोली, वीडियो में बोली, और अंशु के ऊपर, मतलब ऊपर ये ब्लेम डाली थी कि वो चैनल उसने अंशु को दे दी है, उसका बहुत बड़ा दिल है तो वो तो हर एक चीज़ उठा उठा के इसको उसको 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 दे देती है और उसको कोई चीज़ की लालच नहीं है। फिर बार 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 प्रॉपर्टी की बात करती है, चैनल की बात करती है, और उसका लालच है ना उसकी बातों से नज़र आता है, वरना इतना कमाती है ना कि उसको ज़रूरत नहीं है ये चैनल की या वो प्रॉपर्टी की। हालांकि उसके सास ससुर ने बोले हैं कि हमारे बाद है ही कौन, बच्चों का ही है, फिर भी उसको एक डर लगा है। आप लोग खुद सोचो, आप लोग खुद ये बात के ऊपर थोड़ा गौर करो कि अगर के जैसे कि वो बोलती है कि मुझे कोई शादी वादी नहीं करनी है, अगर के उसको किसी से शादी नहीं करनी है, उसका कोई लव लपाटा अफेयर नहीं चल रहा है, तो उसको इतनी घाई क्यों है? आप लोग समझ रहे हो, उसको घाई है कि जल्दी से जल्दी इसको मिले और फिर वो शादी कर ले। उसको प्रॉपर्टी के इंतज़ार में है भाई, वो वो प्रॉपर्टी के इंतज़ार में बैठी हुई है, प्रॉपर्टी के इंतज़ार में वो शादी नहीं कर रही है, क्योंकि उसको बहुत अच्छे से पता है कि मैं कहीं और शादी कर लूँगी ना, उसके बाद में मैं हक नहीं जता पाऊँगी, मैं लड़ नहीं पाऊँगी उन सब प्रॉपर्टी के लिए। इसके लिए वो इतना ज़्यादा पागल हुए जा रही है और वो सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टी के इंतज़ार में बैठी है। जैसे कि और भी आप लोग कंट्रोवर्सियाँ देख रहे हो वाईटी पे किस किस की क्या क्या कंट्रोवर्सी निकल के आ रही है, तो मैं लिख के देती हूँ कि Sapna की भी इसी तरह की कोई कंट्रोवर्सी आएंगी। जैसे कि अंशु ने बोली ना कि भाभी पहले आप ऐसे नहीं थे, इतनी जल्दी और इतना कैसे आप बदल गए। तो भाई वो पहले से ही ऐसी थी, वो गेम खेल रही थी पूरे घर के साथ में, दोनों हस्बैंड के साथ में वो अच्छा खासा गेम खेली है। और अंशु वो तुम्हारे साथ में, तुमने जो बोली ना कि तुम मुझे बेटी की तरह मानती थी, फिर अचानक से तुमको क्या हो गया, भाई वो पहले मानती थी, शुरू में मानती थी, बाद में जब उसका कहीं पे चालू हो गया ना, उसके बाद में फिर उसने सिर्फ और सिर्फ गेम खेली है, ना ही तुमको बेटी मानी है और ना ही सास ससुरे को माँ बाप और ना ही हस्बैंड के साथ में वो सिंसियर थी। अब देखो इस वीडियो में अंशु ने क्या बात की है कि अ, जब भाभी आपने बोला कि आप चलो घर से निकलते हैं, तो मैंने बोला हाँ ठीक है, मैंने आपका साथ दिया। तो फिर ये औरत क्यों बोल रही थी कि मेरे सास ससुरे ने मुझे निकाला, उन लोग ने मुझे मजबूर किया। मैंने बोली थी ना ये सारा कुछ उसका प्री प्लान ड्रामा था, उसको खुद को ना वहाँ पे रहना था, ना उसको, अ, अंशु को अपने साथ में रखना था, उसको सबसे जान छुड़ानी थी, जो कि उसने छुड़ा ली। और अंशु का तो बहुत अच्छे से उसने यूज़ किए, और जिस तरह से अंशु हर चीज़ में उसके हाँ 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 करती थी, वो अपना काम निकालती गई निकालती गई, और जो जो उसका काम था वो निकल जाने के बाद में उसने अंशु को भी छोड़ दी और फिर बोल दी कि इसके माँ बाप उसको छीनना चाहते हैं मेरे से। आप लोग खुद सोचो, अगर कि उसके माँ बाप का इतनी चलती है और उसके माँ बाप छीनना चाहते थे, तो वहाँ पे जब इन लोग अलग होके रह रही थी, Sapna जब अपने ससुराल वालों से अलग होके ऊपर रह रही थी, अपना खाना अलग बना रही थी, अपना पूरा अलग कर चुकी थी, तो क्या वो टाइम पे उन लोग अंशु को नहीं छीन सकते थे? मना कर सकते थे ना कि कोई ज़रूरत नहीं है उसके पास ऊपर जाने की या उसको सपोर्ट करने की, उसका साथ देने की, उसके व्लॉग वगैरह ये सब शूट करने की, वो आराम से मना कर सकते थे, लेकिन उन लोगों ने नहीं किए, नहीं कर पाए, क्योंकि ये भी सुनती नहीं थी अंशु भी। लेकिन देख लो उसका काम निकल गया ना, फिर उसने अंशु को भी लात मार के निकाल दी। और ये मेरी वीडियो आज भी पड़ी है कि अगर Sapna चाहती ना तो अंशु को अपने पास में रख सकती थी, वो खुद नहीं रखना चाहती है। और बहुत जल्दी आप लोगों को Sapna के ना सारे करतूत है ना वाईटी पे नजर आएंगे। बस वो प्रॉपर्टी के लिए बैठी है, जैसे ही प्रॉपर्टी उसके हाथ लगेगी ना वैसे ही आप लोग देख लेना कि होता क्या है। अच्छा, आप लोगों को याद होगा मैंने वीडियो बनाई थी और उसके अंदर मैंने जब इसके सास ससुरे का और इसका जो भी चल रहा था ना, तो उसके अंदर मैंने एक फेयर रिएक्शन दी थी। और मैंने मतलब के थर्टी परसेंट अगर Sapna को मैंने सपोर्ट की थी तो सेवेंटी परसेंट मैंने सास ससुर को की थी, बल्कि सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा मैंने सास ससुर को की थी, क्योंकि।
जाहिर सी बात है Sapna के पास में उसके बच्चे हैं, उसका मायके का पूरा परिवार है, लेकिन वो दोनों औरत आदमी के पास में कुछ भी नहीं रह गया है। और साफ नजर आ रहा था कि किस तरह से Sapna उन लोगों के साथ में कर रही है। लेकिन ऑडियंस ने आके खूब कमेंट किए, खूब ये किए कि Sapna के साथ बुरा हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। हाँ, लोगों ने बड़ी धमकियां भी देने की कोशिश की कि शर्म कर लो, क्या बोल रही हो तुम और ऐसा वैसा। और Sapna को बोलते थे कि तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है, तुम इनके ऊपर केस करो, तुम इनके पास नहीं जाना, तुम अलग हो जाओ, तुम दूर हो जाओ। और जब लास्ट टाइम पे जो अंशु ने ये वीडियो से पहले जो वीडियो बनाई थी, उसके बाद जो Sapna ने वीडियो नॉर्मल डाली है, उसमें जाके आप लोग कमेंट पढ़ना, सब के सब Sapna को धो रहे हैं वहां पे कि सभी बुरे हैं, तुम ही अच्छी हो। और सभी बोल रहे हैं कि तुम एक काम करो, अपने सास ससुर के पास चले जाओ, तुम अकेली हो, इसके लिए सब जने तुम्हारे साथ में ऐसा कर रहे हैं, कितना भी बोलेंगे तो तुम्हारे सास ससुर इन लोगों से तो अच्छे हैं। बात वही है ना जो मैंने बोली थी, अब वही बोल रहे हैं सब जने। पता चल गया, आंखें खुल गई कि गलत कौन था और सही कौन था। भाई जो दिखता है ना, जरूरी नहीं है कि वही सही हो। हर चमकने वाली चीज सोना नहीं होती। उसी तरह से ना ये जो दिखा रही है ना Sapna, ये सच्चाई नहीं है। उसके सास ससुर, मैं बोलती हूँ, Sapna से भी अच्छे। आज के टाइम पे कितना कितना सुनने के लिए मिलता है कि सास ससुर ने बहू के साथ ये कर दिए, वो कर दिए, वो कर दिए, लेकिन वो उनके ही घर में बैठ के उनके बेटे की वॉइस लीक कर रही थी जो कि दुनिया में नहीं है, उसको गालियां पड़वा रही थी। लेकिन देखो उसको जरा भी डर नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि सास ससुर वैसे है ही नहीं जल्लाद, इसीलिए तो उतना इतना धड़ल्ले से। बल्कि जल्लाद अगर कोई है तो Sapna खुद है कि उसको कोई कुछ बोल नहीं सकता है। किस तरह की वो औरत होएंगी सोचो, वरना कोई औरत की हिम्मत होएंगी अगर के सास ससुर जल्लाद है, इस तरह के है, तो उसकी हिम्मत होगी कि उनके घर में बैठ के वो उनके बेटे की वॉइस लीक करे और बैठा के उनके मरे हुए बेटे को गालियां खिलवाए, बदुआएं खिलवाए? नहीं ना। तो ये जो दिखाती है ना, ये झूठ दिखाती है। अपनी आंखें खोलो, गलत को सपोर्ट करना बंद करो। इतना झूठ बोलती है। जब भी वहां पे गई रहने के लिए शिवी के घर के तरफ, तो बोल रही है कि बच्चे की फीस कैसे भरूंगी, बहुत एक्सपेंसिव है, ये कैसे करूंगी, वो कैसे करूंगी, रेंट के घर में हूँ, मेरा तो खुद का घर नहीं है। और एक ही महीने के अंदर अंदर गाड़ी भी ले ली। समझ आई आप लोगों को किस तरह से वो सी बना रही है सबको। और अंशु को जो इतना दुख हो रहा है ना कि आपकी इतनी केयर की है, आपको इतना आ, मतलब ये किए, सपोर्ट किए, फिर भी आपको कोई अपना नहीं दिख रहा है। तो भाई इसका अपना कोई और है, वो दिख रहा है इसको, और बहुत जल्दी वो सामने भी आ जाएगा, पता चल जाएगा।
यहाँ पे जब ऐसी ऐसी कंट्रोवर्सी आ सकती है कि भैया भैया बोले, आखिर में निकला सैया। हाँ, जीजा के साथ में अ, अपनी ही साली चार घंटे निकाल के आ गई। तो ये Sapna कौन सी दूध की धुली है भाई, इसका भी कुछ ना कुछ आएगा, सब्र रखो खाली। अंशु ने जो एक बात बोली है कि बैक पे मेरे पेन हुआ था, मसल फट गया था और आपने बोला कभी किसी को बताना मत, तो मैंने नहीं बताई और वही टाइम पे आप मुझे छोड़ के चले गए और सबने बोले कि देखो आपको इतना पेन में वो छोड़ के चले गई, तो मैंने बोली नहीं उनको काम है ये वो है। तो मतलब ये औरत भी मतलब जैसे कि और जिसके ऊपर मैं रिएक्शन देती हूँ सेम वैसी है, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से लोगों को यूज़ करती है। इसको चुप करा दी कि बताना मत किसी को, क्यों नहीं बताना? क्योंकि सिंपैथी ना मिल जाए, ये गलत साबित ना हो जाए, इसको लोग बुरा ना बोले। मतलब हर किसी से खुद को सिर्फ और सिर्फ अच्छा बुलवाना है और हर किसी को गंदा करना है। अगर यही काम Sapna के साथ हुआ होता, उसकी बैक पेन हुई होती, उसका मसल फटा होता और किस तरह से क्यों हुआ वो तो इतने बताई ही नहीं अंशु ने। अंशु ने बोली चलो वो मैं नहीं बताती हूँ, मीन्स के उसके पीछे भी Sapna का ही हाथ था, उसी के लिए ये कुछ कर रही थी और ऐसा कुछ हो गया। अगर कि Sapna के साथ हुआ होता तो सोचो वो किस तरह से सिंपैथी लेती, इस चीज़ का कितना हुआ बनाती। जब बीमार होती है इतनी सिंपैथी लेंगी, हाय मेरे साथ क्या हो गया, लोगों ने मेरे साथ में बड़ा बुरा कर दिए और मुझे कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, कोई मुझे दवाई नहीं दिला रहा, कोई मुझे देख नहीं रहा। लेकिन खुद जब किसी के साथ करती है तो उस चीज़ को खुद को छुपाती छुपाती है। इसको भी बोल दी कि किसी को मत बताना। बताओ भाई, देख लो कि दिखने में क्या है और अंदर से क्या है, किस तरह से लोगों को बेवकूफ़ बना रही है। और भाई अंशु ने ये भी बोली कि अगर कोई दिक्कत है, कोई बात है तो आओ बैठते हैं, बात कर लेते हैं, ये सब बेकार है, सबको बताना, अपने घर की बातें बताना, बैठ के सॉल्व करते हैं, बैठ के बात करते हैं, ये सब मत करो। मतलब वो छोटी होके देख लो किस तरह से बातें कर रही है और ये इतनी बड़ी घोड़ी बुढ़ी होके ये पागलों जैसी हरकतें कर रही है। पागलों जैसी हरकत भी नहीं है यार, सिर्फ और सिर्फ ये है पैसे का खेल, व्यूज़ का खेल और ड्रामे करना, सिंपैथी लेना, व्यूज़ लेना, फिर बोलना कि मेरे पास तो स्कूल की फीस भरने के लिए पैसा नहीं है, मेरे पास तो रेंट का घर है, ये है वो है। ये आप लोगों को लगता है इतनी बेवकूफ़ है Sapna के सारा कुछ ये प्रॉपर्टी खरीदी और सास ससुर के नाम पे कर देंगी। कभी इसने बोली है ये बात के पेपर उनके नाम पे बना हुआ है? वो ये बोली है कि वो रख लेंगे बोले, ये वो रख लेंगे बोले, है ना, ऐसे ही बोली है ना। ये बहुत चालू है भाई, इतने सब काम इतना सोच समझ के किए कि ये कहीं पे भी है ना कोई भी इसको फ़ायदा नहीं उठा सकता है, कोई इसका यूज़ नहीं कर सकता है, बल्कि ये सबका यूज़ करती है। तो मैं यही बोलूँगी कि ऐसे यूट्यूबरों से बच के रहो, थोड़ा सी अवेयर रहो और ये जो भी ड्रामे लेकर आते हैं ना तो इनके ऊपर फ़ौरन विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है। तो चले नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।